हिमाजल परदीश सिर्फ करमचारी पेंशनर्स युबा बेरोजकार स्युंक्त मोचा के परदेश अधिक्ष गोपालदास वर्मा ने कहा कि अगर परदेश की भाजपा सरकार ने तीन माँ के भीतर करमचारियों पेंशनर्स ब उत्पीडित करमचारियों के मुद्दों पर जन जागरन अभ्यान चलेगा जो गाउं से शहर तक चलेगा उन्होंने कहा कि प्रदीश भाजपा सरकार ने सत्ता पर काबिस होने के बाद पूर्ग कॉंग्रेस सरकार दोरा रहसनेतिक उत्पीडित करमचारियों को शीक्र पहाल करने का आशवाशन दिया था लेकिन प्रदी के कारेकाल में जिन करमचारियों ने उस सरकार के ब्रस्टचार के मामलों को उजागर किया था और करमचारियों को राजनेतिक उत्पीडिन के अधार पर ब्रकास्त कर दिया गया था जिसमें बैव ब ओपी गोयल प्रमुकता से शामिल थे इन करमचारियों ने प्रदेश मे भाजबा को सत्ता में लाने के लिए पूर्ग मुक्य मंत्री पी के दूमल के साथ मिलकर कड़े प्यास किया और पूर्ग मुक्य मंत्री बीर बदर सिंग की सरकार को सत्ता से बाहर का रास्ता दिखाया लेकिन रासनितिक उत्पीडन के अधार पर नोक्री से निकाले गए करमचारियों को आज तक कोई नयाय नहीं मिला है उन्होंने मुक्यमंत्री जहरम ठाकुर की सरकार से इस मुद्धे पर स्पस्टिकर्ण मांगा है बर्मा ने कहा कि करमचारियों पैंशनर्स के मुद्धे पर हमिर्पर में केंद्री बित राजे मंत्री अनुराग ठाकुर से भी मिले हैं उन्होंने प्रमुक्भ मांगों को मुक्यमंत्री बस सरकार के समक्ष उठाने तथा समाधान करवाने का आश्वा शंधिया है उन्होंने प्रदीश सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि प्रदीश सरकार द्वारा करमचारियों पो पेंशनर्स को ना तो डिये और ना ही महंगाई भता दिया गया है और ना अन्य बित्ती लाब दिया गए बर्माने कहा कि सरब करमचारी पेंशनर्स युवा बिरोजकार सीुंक्त मोचा ओड़ पेंशन स्कीम की बहाली के मुध्य पर NPS करमचारियों को आंदोलन का साथ देγα अगर सरकार ओड़ पेंशन स्कीम को बहाल नहीं करती है तो मन्तनी वब विधायकों की पेंशन बंद की ज आने में खामूश क्यों है मुख्यमंत्री महोदे आपने जब सरकार बनी थी तो आपने का था कि शीगर ही उन करमचारी नेताओं को नौकरी पर रखा जाएगा जिनको पूरुब कांगर सरकार ने नौकरी से बर्खास किया था नौकरी से बर्खास करने वाले नेताओं को पर कोई बड़े चार्जिज नहीं थे बहुत बड़ा कोई गफला नहीं था जिसमें तो एक तो मैं ही था कुपालदा स्वर्मा मैंने पूरु मुख्यमंत्री वीर भदिर सिंग के ब्रश्टा चार को उजागर किया था और ओपी गोईल जो प्रेटन निगम में वो भी अध्यक्ष थे वहांके उन्होंने भी प्रेटन निगम के ब्रश्टा चार को उजागर किया था कारण सिर्फ यही है बाकी कुछ नहीं है ब्रश्टा चार को उजागर करना कोई अपराध नहीं है और पूरुप कांगर्स सरकार ने बदले की भावना से राजविती को उत्मीडन करके नौकरी से बरखास कर दिया और वर्तमन सरकार ने मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि जल्दी इस पर हम जब सरकार बनी थी उनको नियाय देंगे पुरंतु आज सवा तीन साल कि सवा तीन साल मैं कोई न्याय निला बार बार लिखा गया और यहां तक कि हिमाचर सरकार के मंत्रियों विदायकों अधिकारियों राज्यपाल मुख्यमंत्री सब को लिखा गया पर वो सब पेंडिग है क्या करने क्या सरकार ने भी ब्रह्च्टाचार से समझाता कर लिया। क्या सरकार ने इन भी कंगरस सरकार से पृष समझौता कर लिया क्या करने क्यूं नि dema क्या करना इस पे आप इस क्षपष पर स्बस्ति करंदीजिया मुख्यमंत्री मोदे काफी तेरो गई है all तो मतलब सेल नी होता है किसी की रोटी रोजी चीनना क्या आछसा काम है क्या वीर पढ़ीर सिंग ने अच्छा काम किया था आप अगर गलत काम किया है तो उसको यह रॉक्टि इसको ठीक करो और दूसरी बात या व расп ピर कि रात मैनत करमचारी निताव में की और हिमाचल परदेश के तमाम करमचारियों ने, पैंशों ने, श्रमिकों ने, बेरोजगारों ने, बीर बत्र सिंग सरकार के वुरुद्ध भारी लेवर पे मोर्चा खुला और पूरे परदेश में डंका बजा दिया, कांगरस बेनकाब हो गई, और भारतिये जंता पार्टी को सता में लाने के लिए, जहां पूरु मुख्यमंतरी प्रेम कुमार धुमल, पूरु बध्यक सत्पाल सत्ती, इन से मिलकर हमने जो है, इस पार्टी को सता में लाया मैं अग्यूशना चाहता हूं मालने मुख्यमंतरी आफ से कि क्या आप ने कभी चुराओं में पूरु मुख्यमंतरी वीर बत्रसिंग के खलाब कोई अवाज उठाई, बताएँ आप, अवाज उठाने वालो में हम थे, हमने आवाज उठाई वीर बत्रसिंग के खिलाब, उसका खेमाजा भी हमने भूगता, हमने तो ये मामले हाई कोट में ले जाने थे, प्रंतु हमने ये सोचा कि ये राजनीतिक उत्पीडन है, राजनीतिक उत्पीडन को उच्चनेयले हाई कोट में क्यों ले जाया जाए, जब हम सरकार की मदद कर रहे हैं, हर फ्रंट पे सरका सचाब को सायोग कर एक सियोग करें लिक्राइव मुख्यमंत्री वेर बद्रिशिंगा ढ़ौ क्यों और हैं लगागारण यह क्या काराण है यह मत्ख boundary कुछ कि क्रमचारियों कर बॉचारियों को दीन ही मिला वानस दीनिम मिला इसालिहा और पैसालिQ कम पर मत्री में इसमत प्रपाइक झाल झाल